नमस्कार, कार्यक्रम खास मुलाकात में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज इस कार्यक्रम में हमारे साथ मध्य प्रदेश के एक वरिष्ठ कांग्रेस नेता हैं जो काफ़ी मुश्किल परिस्थितियों में कांग्रेस की एक बेहद महत्वपूर्ण जिम्मेदारी मध्य प्रदेश में संभाल रहे हैं। वो नेता प्रतिपक्ष हैं मध्य प्रदेश विधानसभा में। और जैसा हमने आपसे जिक्र किया कि ये समय कांग्रेस के लिए काफ़ी चुनौतीपूर्ण समय है, राष्ट्रीय स्तर पर ही नहीं बल्कि मध्य प्रदेश में, जहां हम देख रहे हैं कि काफ़ी बड़े पैमाने पर कांग्रेस के लीडर्स जो हैं, विधायक हैं, चाहे हम सांसद हैं, उनकी बात करें, वो एक रुझान दिखा रहे हैं कांग्रेस छोड़ने का। इन परिस्थितियों में वो कैसे कांग्रेस का नेतृत्व करते हुए इस मुश्किल परिस्थिति से कांग्रेस को बाहर निकालेंगे, हम उन्हीं से जानने की कोशिश करेंगे। सत्यदेव कटारे हमारे साथ हैं, मध्य प्रदेश विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष। बहुत स्वागत करते हैं कटारे साहब।
जी नमस्कार। जी धन्यवाद।
आ, पहले तो मैं यही जानना चाहूँगा कि लोकसभा की चुनौती है, विधानसभा के बाद विधानसभा में तो आप खुद एक प्रतिस्पर्धी के रूप में मैदान में थे और सफलतापूर्वक आपने जीत हासिल करके विधानसभा तक पहुँचे और नेता प्रतिपक्ष की कुर्सी तक पहुँचे।
जी। जी।
लोकसभा की चुनौती को आप किस रूप में देखते हैं? हालात आपके पक्ष में नहीं दिख रहे हैं, चुनौतियां और काफ़ी हैं, कैसे इन स्थितियों में पार्टी की नैया को पार लगाने की चुनौती देखते हैं आप?
बिल्कुल सच बात है शरद जी। हम जब नेता प्रतिपक्ष बने तो हमारी पार्टी तीसरी बार सत्ता से बाहर हुई लगातार, और तीसरी बार में भी बाहर होने में हमारी सीटों का अंतर भी पहले से घट के नीचे आ गया था और कार्यकर्ता हमारा हतोत्साहित था। कभी लगता था कार्यकर्ता लड़ने के मूड में है, कभी लगता था अभी लड़ने के मूड में नहीं है। लगातार तीसरी बार सत्ता में रहने के बाद भारतीय जनता पार्टी और उसके कार्यकर्ता अधिक उत्साहित थे, लेकिन इस दौर में ही ऐसे खराब समय पे, जब समय खराब आता है तो उसमें शक्ति भी ऊपर वाला ही देता है। तो इस खराब दौर में भी शक्ति मिली, कार्यकर्ताओं से मुलाकात हुई, बातचीत हुई, बैठक हुई, सम्मेलन हुए और लगा कि कार्यकर्ता में बहुत दम है, बहुत जान है और कांग्रेस में बहुत ताकत है। सिर्फ उसमें कुछ इस तरह की ज़रूरत है कि जो कांग्रेसी हैं, जो कार्यकर्ता है, वो निकल के बाहर आए। और वो अभियान जब शुरू हुआ तो आज हम लोकसभा जब लड़ रहे हैं तो जो मिशन उनतीस चलाया करते थे भारतीय जनता पार्टी के लोग, वो मिशन उनतीस तो भूल गए हैं। अब सिर्फ इस मिशन पे लग गए हैं कि कांग्रेस को कौन से लोग को कैसे तोड़ लो, किसी को लालच से, किसी को दबाव से, किसी को पॉलिटिकल डील से, किसी को फाइनेंशियल डील से, और कुछ उन पर बचा नहीं है।
जी।
मैदान में मुकाबला करने का साहस उनमें नहीं बचा है, विधानसभा में मुकाबला करने का साहस सरकार में नहीं बचा है। जो भी ताकत होती है राजनीतिक दल की, वो कार्यकर्ता में होती है। कार्यकर्ता जनता का भरोसा अर्जित करता है और उस भरोसे के आधार पर राजनीतिक दल सत्ता में आता है। तो हमें उम्मीद है कि हमारा कार्यकर्ता इस भरोसे को जीतने में कामयाब होगा।
अभी आपने कहा ऊपर वाला हिम्मत देगा, एक ऊपर वाला और है, इस जिस ऊपर वाले की आप बात कर रहे हैं वो ऊपर वाला है पार्टी का आला कमान, वो कितनी हिम्मत दे रहा है?
जी।
ये मुश्किल वक्त है, क्योंकि कांग्रेस में एक आरोप ये भी सुनने में आया कि जो परिस्थितियां बनी हैं वो इस वजह से भी बनी हैं कि आला कमान की तरफ से जो सपोर्ट चाहिए था वो सपोर्ट मिला नहीं।
नहीं, आला कमान की तरफ से पूरा सपोर्ट है और आला कमान का सपोर्ट ही इतनी ताकत दे रहा है कि कार्यकर्ताओं को उत्साह से कह देते हैं। आला कमान के भरोसे नहीं तो आपको अगर स्मरण हो तो दो महीने पहले ही पीसी शर्मा से बोल दिया था कि हम इनको टिकट देंगे तो आप जिता के लाना, कार्यकर्ताओं से भी बोल दिया था। तो वो मैं नहीं बोल रहा था, वो आला, आला कमान का भरोसा बोल रहा था। तो आला कमान के भरोसे से ही ताकत है जो कार्यकर्ता तक हम भरोसा पहुंचा रहे हैं और वही भरोसा कार्यकर्ता जनता तक पहुंचा रहा है।
जी। आ, ये भी काफ़ी एक चुनौतीपूर्ण वक्त है कि कांग्रेस के जितने सीनियर लीडर्स हैं, ये भी सुनने में आ रहा है कि वो भी काफ़ी दबाव में हैं, काफ़ी प्रेशर में हैं वो भी। ये भी आरोप सामने आ रहे हैं कि उनको ये भी बताया जा रहा है कि आने वाला वक्त आपके लिए भी मुश्किल नहीं होगा। क्या इन आरोपों में सच्चाई है?
हाँ, दबाव तो सरकार दबाव बनाने की कोशिश तो कर ही रही है, हर तरीके का दबाव बना रही है, हर तरीके का प्रलोभन दे रही है। हमारी पार्टी के विधायक जो गली गली में भारतीय जनता पार्टी को मुर्दाबाद बोल के उनकी कमियां गिना करके चुनाव जीत के आए, वो पार्टी से इस्तीफा दे और उसी पार्टी में जाके शामिल हो जाएं जिससे के विरोध में उन्होंने बोल बोल के वोट अर्जित किए। तो ये कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ दबाव की राजनीति तो है ही, कुछ ना कुछ तो अंडरहैंड है। क्या है ये जनता को देखना है, लेकिन इससे ये लगता है कि सब कुछ फेयर नहीं है। एक बात कहूँ शरद जी, हर प्रोग्राम की हर चीज़ की तीन स्टेज आती हैं।
जी,
पहली स्टेज आती है आदमी का उपहास किया जाता है, दूसरी स्टेज आती है फिर उस आदमी से संघर्ष किया जाता है, तीसरी स्टेज आती है फिर उसके बाद समर्पण हो जाता है। तो इस समय की सरकार और इस समय के विपक्ष के बीच में यही दौर चल रहा है। अब इसमें इस समय कौन सा दौर चल रहा है ये आकलन हम आप पे छोड़ते हैं, अखबार वालों पे छोड़ते हैं, जनता पे छोड़ते हैं। शिवराज सिंह जी ने हम लोगों को, जब हम नए नेता प्रतिपक्ष बने, हमारी पार्टी के अध्यक्ष नए बने, तो शायद उपहास करने की कोशिश की, हवा में उड़ाने की कोशिश की, फिर उनको कहीं ना कहीं गंभीरता से समझ में आया तो संघर्ष का दौर चल रहा है। हमारे एमएलए को तोड़ के ले जाना, हमारे उम्मीदवार को तोड़ के ले जाना, छल कपट से ले जाना, लालच से सरकार की दम पे दबा के ले जाना, किसी की माइनिंग निरस्त कर दो इस आधार पे ले जाना, तो ये दौर चल रहा है। ये दौर भी गुजर जाएगा। जो तीसरा दौर आएगा उसमें समर्पण सरकार को ही करना पड़ेगा।
जी, आपके यहाँ कोई रिड्रेसल का कोई मंच नहीं है? ये एलिगेशन उन विधायकों का है या उन कांग्रेस के नेताओं का है जो आपकी पार्टी छोड़कर गए हैं? वो जैसे संजय पाठक की बात करें तो वो जिस टिकट को लेकर अड़े थे उस टिकट पर उनका कहना है कि राहुल गांधी तक अपनी बात पहुंचाई। आ, इसको आप किस रूप में देखते हैं? क्या सुनवाई का कोई मंच नहीं है?
ये ये बिल्कुल मंच था और उनकी सुनवाई हुई और मैं खुद इस बात का गवाह हूँ। संजय पाठक को हमने खुद फ़ोन करके बोला और जिस समय बोला उसमें मोहन प्रकाश जी हमारे सामने बैठे हुए थे, हम उनके पास थे। उनसे हमने बोला, संजय पाठक जी पैनल में आपका भी नाम है और मेरा अनुरोध है कि चुनाव आप लड़ें और यदि आप चुनाव लड़ेंगे तो ज़्यादा बेहतर लड़ेंगे, सीट जिता के लाएंगे। और जब हम बोल रहे हैं तो मोहन प्रकाश जी मेरे सामने बैठे हैं, तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं उनकी मूक सहमति है।
हम्म।
संजय पाठक ने चुनाव लड़ने से किया मना। फिर हमने उनसे बोला कि फिर जिसको पार्टी टिकट देगी उस उम्मीदवार को आपको काम करना होगा, जिस पे उन्होंने किंतु परंतु के बाद फिर हाँ की।
हम्म। हम्म।
तो आप कैसे कह सकते हैं आप उम्मीदवार नहीं थे? नहीं उम्मीदवार थे तो पार्टी जिसे उम्मीदवार बनाएगी उसकी मदद करो।
हम्म, हम्म।
इसका मतलब यह है कि आप उम्मीदवार भी नहीं रहेंगे, आप मन चाहा उम्मीदवार भी चाहेंगे, तो पार्टी में डिक्टेटरशिप तो नहीं चलती है।
हम्म, हम्म।
पार्टी तो पार्टी है, हाईकमान भी अपनी मर्जी के सारे निर्देश नहीं लागू कर पाता। कई बार हाईकमान स्वयं जो सोच लेता है उस निर्णय में भी उन्हें इफ एंड बट लगा के लागू करते हैं।
हम्म।
तो इसलिए इस तरह की बात सोचना तो कतई उचित नहीं है। और मैंने तो पहले भी कहा, आगे भी कह रहा हूँ कि वो जहाँ गए वहाँ खुश रहें, भागने की कोशिश न करें, वहाँ डटे रहें। और जो लोग भी पार्टी छोड़ के जा रहे हैं वो जहाँ जा रहे हैं वहाँ पहुँचे, वहाँ सुखी रहें।
हम्म।
मैं यही कहूँगा, मेरी शुभकामनाएं उनको वहीं हैं वो जहाँ हैं।
जी, क्या पार्टी ने क्या सबक लिया है? क्योंकि ज़िंदगी के जो ख़राब अनुभव हैं, चाहे व्यक्ति हो, पार्टी हो, संगठन हो, सबक ज़रूर लिए जाते हैं। भले ही आपकी कई बार गलती हो ना हो, लेकिन आप ये ज़रूर सीखते हैं। कांग्रेस ने इस ख़राब वक्त में जो विधानसभा चुनाव से लेकर अब तक का रहा है, क्या सबक लिया?
जी, पार्टी ने ये सबक लिया है कि कुछ लोग हैं जो पार्टी से जा सकते हैं, पार्टी को मालूम है कि एक दो और भी लोग जा सकते हैं, जा सकते हैं तो जहाँ उसकी कोई चिंता नहीं है।
हम्म।
पार्टी राहुल गांधी जी का जो मिशन है वो बिल्कुल नीट एंड क्लीन लोगों को आगे ला के खड़े करने का है। नई जनरेशन को वो आगे लाना चाहते हैं, नई लीडरशिप को वो आगे लाना चाहते हैं। इसमें अगर पार्टी में से कुछ खरपतवार साफ होता है तो हो जाए, हम उसको राजनीतिक भाषा में कहेंगे तो कई फूल छाप कांग्रेसी यदि जाना चाहते हैं तो चले जाएं, कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
पार्टी अपनी जगह चलेगी, पार्टी अपने प्रिंसिपल से चलेगी, पार्टी अपने लक्ष्य की ओर चलती ही रहेगी।
हम्म। हम्म। आप मानते हैं इससे कहीं कोई विचलन नहीं होगा, कोई समस्या नहीं होगी और जो लोग जा रहे हैं उससे कांग्रेस की छवि या कांग्रेस की ताकत में कोई कमी नहीं आएगी?
हाँ, कांग्रेस की छवि में कोई कमी नहीं आएगी, कांग्रेस की ताकत में भी कमी नहीं आएगी, कांग्रेस ताकत अर्जित कर लेगी।
हम्म। हम्म।
ये जरूर है कि जब कोई जाता है तो थोड़ा बहुत धक्का लगता है।
हम्म।
एक वोटर भी हमारा जाता है, एक कार्यकर्ता जाता है तो एक वोट कम हो गया, ऐसा लगता है।
हम्म, हम्म।
लेकिन जब हम तीन वोट बढ़ा लेते हैं तो तसल्ली होती है कि चलो एक वोट गया था तो हम दो प्लस हो गए। तो इसलिए इस तरह के लोग अगर जा भी रहे हैं तो जाएं, कोई दिक्कत नहीं है, हम कहीं ना कहीं कंपनसेट पार्टी कर लेगी।
हम्म, हम्म। हम्म।
आगे का क्या संदेश आप देखते हैं? जैसा खुद आप कह रहे हैं कि राहुल गांधी चाहते हैं कि एक नई लीडरशिप तैयार हो, और उसी की कड़ी में हमने देखा कि मध्य प्रदेश में अरुण यादव प्रदेश अध्यक्ष रहे और सत्यदेव कटारे नेता प्रतिपक्ष की कमान संभालते नजर आए।
जी।
क्या आने वाला समय मध्य प्रदेश में कांग्रेस के लिए युवा नेताओं का है? उन युवा नेताओं का जो इस समय सड़क पर उतरने का साहस जुटो रहे हैं, जुटा रहे हैं, सत्ताधारी दल के साथ आमने सामने की लड़ाई का मन बना रहे हैं?
बिल्कुल सच बात है। निश्चित रूप से कांग्रेस लीडरशिप ये सोचती है कि मध्य प्रदेश में अधिकतम नए और युवा लोग आएँ और वो लीडरशिप करें, और इसका जो दृश्य है वो आपको देखने को कुछ समय बाद मिलना शुरू होगा।
हम्म।
पहला दृश्य मिलेगा जब लोकसभा चुनाव के बाद मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी का पुनर्गठन होगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
दूसरा दृश्य मिलेगा जब नगर पालिकाओं के चुनाव होंगे और पार्टी के द्वारा मैंडेट दिए जाएंगे, तो नए लोगों को दिए जाएंगे और महिलाओं का रिप्रेजेंटेशन भी होगा।
हम्म, हम्म, हम्म।
और उसके आगे फिर सारी चीज़ें आपको दिखती जाएंगी कि हमको संघर्षशील, लालच से रहित, कम से कम लालच वाले, सौ परसेंट रहित समाज में बहुत मुश्किल है ढूंढना आज के में, लेकिन कम से कम लालच में भाग नहीं जाए, इस तरह के लोगों को खोजने के, निकालने का काम है जो चल रहा है और धीरे-धीरे उस गति में आगे हम लोग बढ़ रहे हैं।
हम्म। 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 जी। हम्म, हम्म। जी। जी, जी। इस काम में आप क्या देखते हैं, क्या आपकी निगाह है पूरे मध्य प्रदेश पर? आपकी और आपके साथी जो हैं प्रदेश अध्यक्ष अरुण यादव, क्या वो देख रहे हैं पूरे मध्य प्रदेश में, चाहे मालवा अंचल की बात करें, चाहे हम निमाड़ की बात करें, चाहे विंध्य की बात करें, चाहे महाकौशल की या भोपाल संभाग की बात करें, आपकी निगाहें हैं कि अपकमिंग लीडर्स आ रहे हैं, नए नेता आ रहे हैं और भविष्य की कमान इनको ही सौंपी जानी है?
बिल्कुल निश्चित रूप से इसकी नज़र है। और नज़र का मैं आपको छोटा सा उदाहरण बताऊं कि हमने यद्यप बैतूल का टिकट बदला, लेकिन नौजवान को दिया था और तब दिया था जब हम ये मान रहे थे कि हमारे पास ज़्यादा बेहतर उम्मीदवार नहीं थे।
हम्म। हम्म।
जब ज़्यादा बेहतर उम्मीदवार आए तो हमने नौजवान को पीछे किया, आगे के उनको आगे के लिए तैयार कर रहे हैं।
जी।
हमारी विदिशा सीट पर भी हमारे पार्टी के जो पैनल में नाम थे, दो नौजवानों के नाम थे।
हम्म।
वहाँ के लोकसभा यूथ कांग्रेस का अध्यक्ष उनका नाम था, जीतू पटवारी जो हमारे यूथ कांग्रेस के पुराने अध्यक्ष हैं उनका नाम था। ये सब इसी बात के लिए थे कि जहाँ ज़रूरत पड़ेगी हमारा नौजवान आगे आएगा, नौजवान से लीडरशिप का रिप्लेसमेंट होगा,
हम्म, हम्म। ये तो मतलब आने वाला समय जो है वो यंग लीडरशिप का है कांग्रेस में, इसको इसको लेकर।
यंग लीडरशिप का है। जी
और किन चीज़ों को लेकर कांग्रेस, हम बात करें, लोकसभा चुनाव की सरगर्मियां शुरू हो चुकी हैं और 16 मई को फैसला भी सामने होगा। इसके बाद कांग्रेस को सत्यदेव कटारे और अरुण यादव किस तरह से मध्य प्रदेश में कांग्रेस को स्ट्रेंथन करेंगे, मजबूत करेंगे, उसको चौक चौराहों चौपालों तक पहुंचने वाली पार्टी बदलेंगे, और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि कार्यकर्ता जिसका मनोबल टूटता है इन सारी घटनाओं से, उस कार्यकर्ता के हाथ में फिर पार्टी का झंडा देके ताकत से लड़ाई के लिए तैयार करेंगे।
बिल्कुल, उसके लिए हम लोग जैसे ही लोकसभा चुनाव होगा उसके बाद एक तो चुनाव परिणाम बताएंगे कि क्या है, दूसरे जो इशू हैं सरकार के खिलाफ, हमें करना कुछ नहीं है, सिर्फ जनता को ये बता देना है कि शिवराज सिंह जी हमेशा सच नहीं बोलते। बस जनता के सामने बता दिया तो शिवराज सिंह जी का जब चेहरा सामने आ जाएगा, भारतीय जनता पार्टी में यहाँ वन मैन शो हो गया है, सारे नेता नीचे चले गए, गौड़ हो गए हैं, सिर्फ शिवराज सिंह जी ने अपना चेहरा रखा है। व्यापम घोटाला हो गया, आपने देखा होगा विधानसभा की तीन सीटिंग में व्यापम घोटाला मध्य प्रदेश के ग्राम स्तर तक पहुंच गया। जो सरकार घोटाले करेगी हम उसको नीचे पहुंचा देंगे जनता तक, और जनता जब ये समझ लेगी कि ये लोग गलत कर रहे हैं, गलत बोल रहे हैं, तो उसके बाद अपने आप उसका प्रतिफल सामने आने लगेगा, कांग्रेस मजबूत होने लगेगी, कार्यकर्ता कांग्रेस का ताकत अर्जित करने लगेगा और सरकार और उसके कार्यकर्ता कमजोर होने लगेंगे।
बड़े नेताओं की जो भूमिका है कटारे साहब, वो भी एक बहुत ऐसा एरिया है जिस पर बहुत सवाल होते हैं कि दिग्विजय सिंह जी, Kamalnath, Jyotiraditya Scindia, सुरेश सुरेश पचौरी, सत्यव्रत चतुर्वेदी, ये मध्य प्रदेश में अगर कार्यकर्ताओं के साथ बैठना शुरू करें, हर क्षेत्र में जाना शुरू करें, उनसे मेल मुलाकात करें, उनको बताएं कि ये 128 साल पुरानी पार्टी में ये दौर पहले भी कई बार आया है, आप मायूस मत होइए, हम लोग आपके साथ हैं, संघर्ष करिए, लड़िए, नहीं तो उत्तर प्रदेश की तरह, हालांकि वहाँ चतुष्कोणीय मुकाबले की वजह से भी कांग्रेस की हालत ख़राब हुई, लेकिन मध्य प्रदेश जहाँ दो दलों की राजनीति है, वहाँ अगर ये क्षरण आप समय रहते नहीं रोक पाए तो मुश्किल होगी।
नहीं, बिल्कुल सही बात है। तो हमारे जो बड़े नेता हैं उन लोगों का सतत मार्गदर्शन हम लोगों को रहता है और आगे और रहेगा। और आ, हम लोग जी अपेक्षा कर रहे हैं अरुण यादव और हम कि लोकसभा चुनाव के बाद इन बड़े नेताओं का मार्गदर्शन और ज़्यादा निकटता से लेना शुरू करेंगे, जिससे कार्यकर्ताओं से इनकी निकटता और बढ़े और कार्यकर्ताओं के बीच में ये जाने लगे।
जी।
और इनके कार्यकर्ताओं के बीच में जाने से इनको भी लाभ है, पार्टी को भी लाभ है और कार्यकर्ता को भी लाभ है। कार्यकर्ता का मॉरल बूस्ट होगा, नेताओं को अपनी ताकत का एहसास होगा और हम लोग उस ताकत से पार्टी को आगे बढ़ाने में सफल होंगे।
जी, राहुल गांधी से आपकी चर्चाएं जब भी हुई हैं, मध्य प्रदेश को लेकर उनकी क्या चिंता है, उनकी क्या सोच है? क्योंकि हमने ये देखा कि वो मध्य प्रदेश में काफ़ी बड़े बदलाव के इच्छुक जैसी खबरें आती रही हैं कि वो मध्य प्रदेश में जिस तरह की कार्यप्रणाली रही है कुछ नेताओं की, उससे भी वो नाखुश बताए जाते रहे हैं और ये भी माना गया है कि वो चाहते हैं कि मध्य प्रदेश में एक बड़ा बदलाव हो, जो अभी तक कुछ चरण तो हमने देखे हैं लेकिन समग्रता से उस बदलाव का इंतज़ार अभी भी है।
नहीं, निश्चित रूप से उस बदलाव का एक पड़ाव आप देख रहे हैं। जब राहुल गांधी जी ने अरुण यादव और सत्यदेव कटारे को लीडरशिप सौंपी है तो ये उस बदलाव का एक पड़ाव है। लेकिन राहुल गांधी जी ये चाहते हैं कि मध्य प्रदेश में एग्रेसिव लीडरशिप हो, मध्य प्रदेश में यंग लीडरशिप हो और बड़े नेता कोई भी जो पहले तक मीडिया कहती रही है कि ये आपस में उतने एक नहीं होते हैं, तो ये सारे नेता एक दिखें। बड़े नेता अब और बुजुर्ग होते जा रहे हैं तो वो मार्गदर्शन की भूमिका में रहेंगे और हम सब लोग उनके निर्देशन में काम करेंगे और नई लीडरशिप को और आगे लाएंगे। हम लोग जिले जिले पर नई लीडरशिप आगे लाएंगे और इवन हर विधानसभा क्षेत्र से पाँच से दस लोगों के इस तरह के पैनल तैयार करेंगे कि जिनको हम ये कह सकें कि हम इसको फाइट करवा सकते हैं।
जी, आप सीएलपी लीडर हैं, कांग्रेस विधायक दल के आप नेता हैं। चिंता आपको भी होती होगी जब विधायक छिटकते होंगे, जाते होंगे, आपकी सदन में आपकी बेंच कमज़ोर होती है उससे। अभी आगे जो आपके विधायक हैं, ख़ासतौर से जो यंग विधायक हैं, जो दबाव का सामना शायद ज़्यादा नहीं कर पा सकते हैं या फिर कई बार प्रलोभन के आगे शायद झुक भी सकते हैं, क्या आप उनके साथ भी कोई रणनीति बना रहे हैं कि उनको स्थिति बताने की कोशिश करेंगे, समझाने की कोशिश करेंगे?
निश्चित रूप से विधायकों से संपर्क भी रहता है। कई विधायकों में चुनाव में लगे हैं, हम भी और वो भी अपने अपने क्षेत्र में व्यस्त हैं, तो कई बार बात भी उतनी नहीं हो पा रही है। लेकिन हम विधायक के ऊपर निगरानी तो नहीं बैठा सकते और न बैठालने के पक्षधर हैं।
हम्म।
जो विधायक अपनी मर्जी से अपने मन से पार्टी में रहेगा वही संघर्ष करेगा।
हम्म, हम्म।
जो बेमन से हम घेर के बैठाल भी लेंगे तो वो संघर्ष ही नहीं करेगा। और हमारी पार्टी इस समय सत्ता में नहीं है, इस समय विपक्ष में है, तो हमको तो हर पल संघर्ष करना है।
जी। हम्म।
विधानसभा में संघर्ष करना है, नहीं विधानसभा चल रही है तो संसद सड़क पर संघर्ष करना है, गांव में संघर्ष करना है, अपने लिए संघर्ष करना है, गांव वालों के लिए संघर्ष करना है, किसानों की समस्याओं के लिए संघर्ष करना है।
जी। जी।
तो हमको तो आदमी संघर्षशील ही चाहिए।
हम्म।
तो मुझे उम्मीद है कि हमारे सारे विधायक, खासतौर से जो नए पहली बार चुन के आए, वो सारे विधायक विधानसभा में भी सरकार के खिलाफ थे, अभी भी सरकार के खिलाफ हैं और आगे भी सरकार से दो दो हाथ करने के मूड में हैं।
चलिए, बहुत शुभकामनाएं कटारे साहब आपको चुनाव के लिए भी और आगे जो चुनौतियां हैं उनके लिए भी।
धन्यवाद।
ये थे मध्य प्रदेश के सीनियर कांग्रेस लीडर और विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष की जिम्मेदारी संभालने वाले सत्यदेव कटारे साहब। खास मुलाकात में इतना ही। अगली बार एक और खास शख्सियत को लेकर आपसे फिर मुलाकात करेंगे। इजाज़त दीजिए, नमस्कार।